हेलो फ्रेंड्स, airlines के इस वीकली अपडेट में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इन सारे टॉपिक के ऊपर जो भी आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। हम अभी आज के इस वीडियो में इन सारे टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं जो कि पिछले एक सप्ताह में ये सारी न्यूज़ अपडेट होके आई हैं। ये सारे न्यूज़ की जानकारी हम आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं। यदि आपको इसमें किसी स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर जानकारी चाहिए तो टाइम स्टैम्प पे जाकर आप क्लिक करके वो टॉपिक की जानकारी ले सकते हैं, क्योंकि मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टाइम स्टैम्प दे दूंगा जहां से आप इजीली वहां पर जा सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले यहाँ पर Quarantine को लेकर अपडेट ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर Quarantine से अपडेट इसलिए भी ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इस समय जितने भी अंतर्राष्ट्रीय पैसेंजर्स हैं उन सभी लोगों के लिए यदि वो भारत में आ रहे हैं तो उनके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि कौन से राज्य में कौन से एयरपोर्ट पर किस तरीके का Quarantine हो रहा है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे तीन बड़े एयरपोर्टों को लेकर। सबसे पहले Delhi Airport, Mumbai Airport और बेंगलुरु एयरपोर्ट। इसको लेकर पहले भी जानकारी दी हुई है, लेकिन ये एक डिटेल वीडियो बन रही है तो मैं यहाँ पर एक बार दोबारा अपडेट करना चाहूँगा कि यदि आप Delhi Airport पर आते हैं तो केवल और केवल UK के पैसेंजर्स का यहाँ पर Quarantine हो रहा है। इसके अलावा दुनिया के किसी भी देश से यदि आप Delhi Airport पर आएंगे तो आपका Quarantine नहीं हो रहा है, लेकिन आपको यहाँ पर कोरोना का नेगेटिव रिपोर्ट लेकर ट्रैवल करना पड़ेगा, नहीं तो आपको Delhi Airport पर आने के बाद अपना कोरोना का जांच कराना पड़ेगा। यदि आपका कोरोना का रिपोर्ट नेगेटिव होगा उसके बाद ही आप अपने घर जा सकते हैं और घर पर जो है आपका होम Quarantine रहेगा चौदह दिन का। तो फ्रेंड्स ये हो गई Delhi Airport से जानकारी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप बात कर लेते हैं Mumbai Airport को लेकर, क्योंकि Delhi Airport के बाद यदि सबसे ज़्यादा उड़ानें आती हैं तो वो है Mumbai Airport. तो Mumbai Airport पर यहाँ पर एक बुरी खबर है, क्योंकि यहाँ पर जितने भी यूरोप के पैसेंजर्स हैं, इसके अलावा गल्फ़ देशों से आ रहे हैं या फिर साउथ अफ्रीका से और UK से आने वाले पैसेंजर्स के, इन सभी पैसेंजर्स का यहाँ पर Mumbai Airport पर कंपलसरी सात दिन का इंस्टीट्यूशनल Quarantine हो रहा है और बाकी के सात दिन का होम Quarantine किया जाएगा। यदि आप यहाँ पर Mumbai Airport पर कोरोना का नेगेटिव रिपोर्ट लेकर भी आते हैं, इसके अलावा यदि आप Mumbai Airport पर भी आकर अपना कोरोना का जांच कराना चाहते हैं तो आप यहाँ पर Quarantine से नहीं बच सकते हैं, क्योंकि Mumbai Airport पर कंपलसरी सात दिन का Quarantine रखा गया है। इसके अलावा यदि आप दुनिया के किसी भी देश से Mumbai Airport पर आएंगे तो आपका यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल Quarantine नहीं है, केवल और केवल चौदह दिन का होम Quarantine रखा गया है और ऐसे हालात में आपका Mumbai Airport पर कोरोना का जांच किया जाएगा। लेकिन यदि आप गल्फ़ देशों से, इसके लेकिन यदि आप गल्फ़ देशों से, यूरोपियन देशों से, साउथ अफ्रीका या फिर आप UK से आते हैं तो ऐसे हालात पर आपको Mumbai Airport पर कोरोना का जाँच किए बिना ही आपको इंस्टीट्यूशनल Quarantine में डाल दिया जाएगा और सातवें दिन आपका कोरोना का जांच किया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये हो गई यहाँ पर Mumbai Airport से जानकारी। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर Bangalore Airport को लेकर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर तीसरे नंबर पर जो सबसे ज़्यादा उड़ानें आती हैं वो Bangalore Airport पर है। Bangalore Airport पर यहाँ पर जो नियम है वो नियम साफ साफ है कि आपका इंस्टीट्यूशनल Quarantine किसी भी हालात में नहीं होगा जब तक आप कोरोना वायरस पॉजिटिव नहीं पाए जाते। यदि आप बेंगलुरु एयरपोर्ट पर आते हैं दुनिया के चाहे किसी भी देश से, तो बेंगलुरु एयरपोर्ट पर आने के बाद आपका कंपलसरी कोरोना का जांच किया जाएगा और कोरोना का रिपोर्ट यदि नेगेटिव आता है तो आपको होम Quarantine मिल जाएगा। यदि कोरोना का रिपोर्ट यदि आपका पॉजिटिव आएगा तो ऐसे हालात में आपको इंस्टीट्यूशनल Quarantine मिलेगा, नहीं तो पूरा का पूरा आपको होम Quarantine ही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपने समझ लिया होगा इन तीनों बड़े एयरपोर्टों को लेकर। इसके अलावा जो बाकी बच गए एयरपोर्ट जैसे कि कोलकाता एयरपोर्ट, हैदराबाद एयरपोर्ट या फिर लखनऊ एयरपोर्ट, इन सभी एयरपोर्ट पर भी जो नियम है वो सेम नियम है जैसा कि बेंगलुरु एयरपोर्ट पर है। ऐसा उन एयरपोर्ट पर कोई भी कंपलसरी नियम नहीं है कि आपको इंस्टीट्यूशनल Quarantine पर रखा जाएगा। आपको एयरपोर्ट पर पहुंचने के बाद केवल और केवल कोरोना का जांच कराना है और कोरोना का रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद आप चौदह दिन होम Quarantine में रह सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये हो गई पूरी की पूरी Quarantine से जानकारी। Quarantine को लेकर थोड़ा ज़्यादा डिटेल में जानकारी हम लोगों ने ले लिया है। अगले टॉपिक पर चलते हैं और यहाँ पर जानकारी ले लेते हैं Jet Airways को लेकर। Jet Airways जो कि भारत की कभी सबसे बड़ी Airlines कंपनी हुआ करती थी, इस समय अपनी उड़ानों को फिर दोबारा से चालू करने का इंतजार कर रही है। यहाँ पर आपको पता होगा कि Jet Airways का मामला इस समय एनसीएलटी में चल रहा है और एनसीएलटी Jet Airways को लेकर 25 जनवरी को अपडेट देने वाली है। उम्मीद है कि Jet Airways को लेकर 25 जनवरी को पॉजिटिव न्यूज आ सकती है, क्योंकि Jet Airways के जो पुराने कर्मचारी थे उन्होंने एनसीएलटी में एप्लीकेशन दायर करी है कि Jet Airways के ऊपर जो सुनवाई की जा रही है वो जल्दी से जल्दी ख़त्म की जाए, क्योंकि Jet Airways को ऑलरेडी दो साल होने को आया और अभी तक Jet Airways अपनी उड़ानों को चालू नहीं कर पाई है। तो जो भी जो भी जानकारी Jet Airways को लेकर रहने वाली है वो 25 जनवरी के बाद ही अपडेट आ पाएगी कि आगे Jet Airways का भविष्य कैसा रहने वाला है। लेकिन एक बात आप ध्यान रखिए कि यदि 25 जनवरी तक Jet Airways को लेकर अपडेट नहीं आता तो Jet Airways यहाँ पर हो सकता है कि समर शेड्यूल की जो भी स्लॉट्स हैं वो Jet Airways को ना मिल पाए, Jet Airways के जो भी स्लॉट्स हैं वो दूसरी Airlines कंपनी को मिल जाए। तो यहाँ पर हो सकता है कि Jet Airways अपनी उड़ानों को और भी देरी से चालू करें। तो फ्रेंड्स ये हो गई Jet Airways को लेकर अपडेट। अगली अपडेट ले लेते हैं यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को लेकर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भारत से कौन-कौन से देशों में अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें इस समय रेगुलर बेसिस पर ऑपरेट हो रही है और कौन से देशों से अभी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें चालू नहीं हो पा रही हैं, तो उसके बारे में जानकारी ले लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको बता दें कि यूके से अभी भी भारत कुछ लिमिटेड तौर पर उड़ानों को ऑपरेट कर रहा है, क्योंकि अभी भी यूके में जो नया कोरोना वायरस जो आया हुआ है उसके कारण भारत ने कुछ लिमिटेड तौर पर उड़ानों की अनुमति दी हुई है। Saudi के लिए अभी तक कोई भी अपडेट नहीं आ पाया है कि भारत Saudi के लिए अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें कब से चालू करेगा, क्योंकि इसको लेकर Saudi गवर्नमेंट से कोई भी परमिशन नहीं मिल पा रही है कि, कि Saudi गवर्नमेंट भारत से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें कब से चालू करेगा। इसके अलावा Saudi गवर्नमेंट ने जो अपडेट दिया है उसके अनुसार Saudi इकतीस मार्च 2021 से दुनिया के सभी देशों से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को अनुमति दे देगा, लेकिन अभी तक इसके ऊपर कोई भी कंफर्म जानकारी नहीं आई है कि भारत से उड़ानें चालू होंगी या फिर नहीं होंगी। इसके अलावा भारत अभी तक दुनिया के लगभग तेईस या चौबीस देशों से एयर बबल्स के तहत उड़ानों को चालू किए हुए हैं।
और जिन देशों के साथ एयर बबल्स के तहत उड़ानें चालू नहीं हुई हैं, उन देशों में यदि कोई भी पैसेंजर्स फंसा हुआ है तो उन पैसेंजर्स को भारत में लाने के लिए वंदे भारत मिशन की उड़ानें चालू हैं और वंदे भारत मिशन की उड़ानों से उन देशों से पैसेंजर्स भारत में ट्रैवल करके आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हो गई पूरी की पूरी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को लेकर जानकारी। अगली जानकारी ले लेते हैं वैक्सीन को लेकर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर वैक्सीन को लेकर जानकारी लेना इसलिए भी ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि नॉर्मल फ्लाइटों को चालू करने के लिए वैक्सीन इस समय सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो भारत ने वैक्सीन की जो शुरुआत है वो 16 जनवरी 2021 से भारत में चालू कर दी है और उसके चार दिन बाद यानी कि 20 जनवरी से भारत जो है वैक्सीन को दूसरे देशों में भी एक्सपोर्ट करना शुरू कर चुका है। इस समय भारत यहाँ पर लगभग तेरह से चौदह देशों में वैक्सीन को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, जिसमें भारत के पड़ोसी मुल्कों के साथ साथ ब्राज़ील, Saudi अरेबिया, इसके अलावा और भी कई सारे देश शामिल हैं। उनकी पूरी लिस्ट आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रही होगी। इन सारे लिस्ट में भारत जो है वैक्सीन एक्सपोर्ट कर रहा है। जैसे जैसे जिस जिस कंट्री से वैक्सीन की रिक्वेस्ट आ रही है, भारत उस तरीके से वैक्सीन का एक्सपोर्ट उन देशों में प्रोवाइड कर रहा है। <clears throat> और सबसे अच्छी बात यह है कि भारत से वैक्सीन खरीदने के लिए डेवलप कंट्री और अमीर देश जैसे कि Saudi अरेबिया भी भारत के पास आ रहे हैं कि भारत की वैक्सीन लेकर वो अपने लोगों को लगा पाएँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बहुत अच्छी खबर है वैक्सीन को लेकर। इसके अलावा वैक्सीन को लेकर एक बुरी खबर आई थी, सीरम इंस्टीट्यूट के एक बिल्डिंग में आग लग गई थी, लेकिन उससे वैक्सीन को लेकर कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा है। वैक्सीन जो है पूरी तरीके से सुरक्षित है, जिसमें सीरम इंस्टीट्यूट ने जानकारी दी है कि कुल पाँच लोगों की जानें गई थी इसमें और तकरीबन एक हज़ार करोड़ रुपए का इसमें टोटल नुकसान हुआ है सीरम इंस्टीट्यूट को। तो फ्रेंड्स, ये हो गई वैक्सीन को लेकर इस वीक की सारी जानकारी। अगली अपडेट ले लेते हैं यहाँ पर डोमेस्टिक फ्लाइटों को लेकर। तो फ्रेंड्स, डोमेस्टिक फ्लाइटों में इस समय काफ़ी अच्छा ऑफर चल रहा है। लगभग जितने भी airlines कंपनियाँ हैं उन सभी airlines कंपनियों ने अपने टिकट का सेल जो है लोएस्ट फेयर पर निकाला हुआ है, जहाँ पर आपको फ़्लाइट की टिकट 800 से 900 रुपये का ऑफ़र दे रही हैं लगभग सभी airlines कंपनियां। इन airlines कंपनियों ने अपना ऑफ़र 14 जनवरी से लेकर 17 जनवरी के बीच में रखा हुआ था, लेकिन इस समय इन लोगों ने अपनी जो ऑफ़र है उसको 24 जनवरी तक बढ़ा दिया। मतलब आप जो आज ये वीडियो देख रहे हो इसके बाद भी 24 जनवरी तक ये ऑफ़र चलने वाला है। यदि आप इस समय डोमेस्टिक उड़ानों से ट्रैवल करने के बारे में सोच रहे हैं तो आप अभी जाकर फ़्लाइट की टिकट बुक कर सकते हैं। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आपको आठ सौ रुपये से नौ सौ रुपये में ही टिकट मिले, आपको फेयर जो है नॉर्मल फेयर से काफ़ी कम मिलेगा। जैसे कि Delhi Mumbai का फेयर है जो पाँच हज़ार से छः हज़ार के बीच में मिलता था, इस समय यदि आप टिकट बुक करेंगे तो आपको तीन हज़ार या फिर दो हज़ार के आसपास ही आपको टिकट मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये हो गई सारी जानकारी डोमेस्टिक फेयर को लेकर। इसके अलावा जो Domestic Airlines से जो जानकारी आ रही है उसके अनुसार Indigo Airlines यहाँ पर और भी कई सारे डेस्टिनेशन पर अपनी उड़ानों को चालू कर रही है, जहाँ पर Indigo Airlines ने यह अपडेट किया है कि वो सात और नए डेस्टिनेशन से अपनी उड़ानों को चालू करने वाली है, जिनमें कि जिनमें कि दरभंगा एयरपोर्ट, गोरखपुर एयरपोर्ट, इसके अलावा कई ऐसे एयरपोर्ट भी शामिल हैं जैसे कि आगरा, और भी इसके अलावा कई सारे ऐसे एयरपोर्ट हैं जहां पर Indigo Airlines अपनी नई उड़ानों की शुरुआत करी। मतलब कि Indigo Airlines ने इन एयरपोर्ट से इससे पहले अभी तक अपनी फ़्लाइटों को चालू नहीं किया हुआ था। तो फ्रेंड्स, ये होगी सारी की सारी जानकारी इस समय Domestic Airlines को लेकर। इसके अलावा वीडियो के आखिरी में एक जानकारी ले लेते हैं Pakistan Airlines को लेकर। तो फ्रेंड्स, आपको पता ही होगा कि Pakistan Airlines का एक विमान जो कि मलेशिया के कुआलालंपुर एयरपोर्ट पर मलेशिया की सरकार के द्वारा ही वहां पर जब्त कर लिया गया। Pakistan Airlines का विमान जो जब्त किया गया है उसके पीछे जो कारण बताया गया है उसके अनुसार Pakistan Airlines ने अपने लीज का पेमेंट नहीं दिया हुआ था, जिस कारण से यहाँ पर मलेशिया के कोर्ट के ऑर्डर के अनुसार इस विमान को जब्त किया गया था। लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान ने सीधे सीधे आरोप यहाँ पर भारत के ऊपर लगा दिया है, जिसमें उन्होंने ये बताया कि जो लीजिंग कंपनी थी और लीजिंग कंपनी के जो टॉप के ऑफिसर्स थे वो भारतीय थे, जिस कारण से यहाँ पर ये एक्शन लिया गया और पाकिस्तान का बदनाम करने के लिए यहाँ पर Pakistan Airlines का विमान जो है जब्त किया गया। कुल मिलाकर यहाँ पर इस पूरे इंसिडेंट से पाकिस्तान की काफ़ी ज़्यादा बेइज्जती हुई है। तो फ्रेंड्स, इसी टॉपिक के साथ आज का वीडियो ख़त्म करते हैं। यदि आपको ये वीकली सेशन का वीडियो अच्छा लगा होगा तो अवश्य नीचे कमेंट्स करके बता सकते हैं। इसके अलावा यदि आप चाहते हैं कि कुछ और टॉपिक भी इस वीडियो में कवर किया जाए तो भी आप नीचे कमेंट्स करके बता सकते हैं। आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करें और चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें।